आज हमारे देश की खूबसूरत तस्वीर ये देखने को मिलती है कि एक किलोमीटर का दायरा पार नहीं होता, आपको बीस भिखारी रोडों पर नजर आ जाएँगे, लाल बत्ती पे छोटे छोटे बच्चे आपको नजर आ जाएँगे, उनकी माएँ गोद में बच्चे लेके नजर आ जाएँगी, पैसा दे दो बच्चे को दूध पिलाना है। ये तस्वीर हिंदुस्तान की अपने आप में हिंदुस्तान को बदनाम करती है। क्या इस तस्वीर को मोदी सरकार बदल पाई? आज हमारे देश के अंदर जो हालात है वो बद से बदतर हो चुके हैं, खाने को रोटी नहीं है। इनके लोग बोलते हैं हमने पांच किलो राशन दे दिया, अरे एहसान कर दिया, तुम लोगों को रोजगार दो, तुम्हारी तब मानी जाएगी अहमियत कि तुमने एक सरकार लेके आए और तुमने हिंदुस्तान के अस्सी करोड़ लोगों को रोजगार दिया। अरे तुमने तो अस्सी करोड़ लोगों के हाथ में कटोरा पकड़ा दिया कि राशन की लाइन में लग जाओ, पांच किलो गेहूं लो और हमारे गुणगान को। तुम हिंदुस्तान की जनता को भिखारी बनाने पे तुल चुके हो। ये मंदिर के घंटे बजा बजा के लोगों को भड़का सकते हैं, धर्म के नाम पे दंगे भड़का सकते हैं। इनका विकास से कोई नाता नहीं है, इनका धर्म से भी नाता नहीं है। ये धर्म इनको एक हथियार मिल चुका है, जिस हथियार का सहारा लेकर के ये हिंदुओं को भड़काते हैं, उनकी आस्था से खेलते हैं। हम इनकी तानाशाही को देखना चाहते हैं कि तुम डालो जेल में। पर सवाल ये कि तानाशाही आखिर क्यों, ये तानाशाही क्यों मोदी सरकार की? तुम मकान छीनोगे? अरे जिनके पूर्वजों ने हिंदुस्तान को इतनी संपत्ति, चाचा नेहरू ने अट्ठानवे परसेंट अपनी, अट्ठानवे परसेंट अपनी, समझ लेना बात को, उस जमाने में अट्ठानवे परसेंट अपनी प्रॉपर्टी हिंदुस्तान के लिए दान करी थी कि हिंदुस्तान एक विकसित देश बने, विकासशील देश बने, देश का कल्याण हो, और तुम उस परिवार के बच्चे का मकान छीन रहे हो। चाहिए है कि हमारे देश में वो लोग पप्पू हैं एक्चुअल मायने में जो राहुल गांधी को अब तक पप्पू समझते आ रहे हैं। एक इंसान की छवि तुम खराब कर रहे हो, पर उसके सवालों के जवाब नहीं है, ना किसी भक्त के पास है, ना मोदी सरकार के पास है। क्यों नहीं जेपीसी की मांग होती, क्यों नहीं गठन किया जाता उस चीज का, क्यों नहीं अडानी को आज कोर्ट कचहरियों में उसके लिए ईडी का इस्तेमाल किया जाता है? ये सारे सवालों के जवाब अपने आप के अंदर बहुत संवेदनशील हैं।
राहुल गांधी जी की सदस्यता रद्द होने के बाद देश भर से प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। कुछ लोग समर्थन में राहुल गांधी जी के खड़े हो रहे हैं और तो कुछ लोग अलग-अलग तरह की बात कर रहे हैं। हमारे साथ गिन्नी जी हैं, इनसे बात करेंगे। आ, समाज में जिस तरह से माहौल बन रहा है कि राहुल गांधी जी की जब से सदस्यता रद्द हुई है, कांग्रेस और बाकी विपक्षी दल जो है वो एकजुट हुए हैं, जिसका खामियाजा मोदी सरकार को उठाना पड़ सकता है, बीजेपी को उठाना पड़ सकता है। अब क्या लग रहा है कि राहुल गांधी को क्या वापसी सदन में हो पाएगी? राहुल गांधी की किस तरह की चीजें रहने वाली है?
देखो, लेटर टाइप हो चुका है, ये अंदर की बात है। मोदी सरकार ने खुद ही लेटर टाइप कर दिया कि सदस्यता बहाल है, पर आज उस पर मोहर उस दिन लगेगी जिस दिन हम लोग हाई कोर्ट जाएंगे, जिस दिन हम सुप्रीम कोर्ट जा करके आज उस अपने केस को दोबारा रीओपन करवाएंगे, उस पर फैसला सुनवाएंगे। हम दूसरे इस कोर्ट के जज के जो एक सूरत की जो जजमेंट है उसको जब आगे लेकर के जाएंगे तो उसी दिन केस खत्म है। ये केस एक सुनवाई में खत्म हो जाएगा, बात को समझना, और सदस्यता भी बहाल होगी। पर हम लोग नहीं जा रहे, हम इनकी तानाशाही को देखना चाहते हैं कि तुम डालो जेल में। राहुल जी को इन्होंने सोचा था कि बैकफुट पे लेके आएंगे, पर राहुल गांधी अपने आप के अंदर एक क्रांतिकारी परिवार से बिलोंग रखते हैं, तो उन्होंने ये चीज बढ़ के बोली कि आप डालो जेल में, मैं जेल जाने को तैयार हूं। हम भी तो देखें तुम्हारी तो तानाशाही कहां तक जाती है। तो आज मोदी सरकार अपने षड्यंत्र का हिस्सा बन चुकी है। उन्होंने सोचा था कि इस तरह का प्रावधान रचने के बाद, षड्यंत्र रचने के बाद हम लोग राहुल गांधी को कमजोर कर देंगे, हम कांग्रेस को बैकफुट पे ले आएंगे, हम भारत के अंदर उनकी छवि को खराब करने का काम करेंगे, पर उल्टा हो गया। इन्होंने घर छीना तो छोटे छोटे बच्चों ने, दस दस साल के बच्चों ने, पाँच पाँच साल के बच्चों ने अपने घर से वीडियो बना करके छोटे छोटे बैनर हाथ में पकड़ के कि मेरा घर राहुल का घर, ये पोस्टर लॉन्च कर दिए। आज वो पोस्टर लॉन्च ऐसे कर दिए कि ट्वीट के ऊपर वो चीज़ वायरल हो रही है कि आज छोटे छोटे बच्चे राहुल गांधी को समर्थन दे रहे हैं, जबकि सच्चाई ये है कि उनके पास मकान की कोई कमी नहीं है। हिंदुस्तान का दिल भी उनके लिए खुला है और हिंदुस्तान के दरवाजे भी उनके लिए खुले हैं। पर सवाल ये कि तानाशाही आखिर क्यों?
ये तानाशाही क्यों मोदी सरकार की? तुम मकान छीनोगे? अरे जिनके पूर्वजों ने हिंदुस्तान को इतनी संपत्ति, चाचा नेहरू ने अट्ठानवे परसेंट अपनी, अट्ठानवे परसेंट अपनी, समझ लेना है बात को, उस जमाने में अट्ठानवे परसेंट अपनी प्रॉपर्टी हिंदुस्तान के लिए दान करी थी कि हिंदुस्तान एक विकसित देश बने, विकासशील देश बने, देश का कल्याण हो, और तुम उस परिवार के बच्चे का मकान छीन रहे हो।
मोदी जी ने भी तो ऐसे घर बार छोड़ा है, ये बात तो अलग हो गई।
देखो, घर छोड़ने से कोई मतलब नहीं है। वो इतना बड़ा सेंट्रल विस्टा बना रहे हैं, किसके लिए बना रहे हैं? ऐश मारने के लिए बना रहे हैं। बीस हजार करोड़ का घर बना रहे हैं।
देश के भविष्य के लिए बना रहे हैं।
ये देश का कोई भविष्य नहीं है, उनका अपना भविष्य है। उनको पता है मैं मौज मार के जाऊं।
अभी ताज़ा तस्वीरें आई हैं, देखा ना, खूबसूरत तस्वीर है।
मैं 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 आपसे क्या कहना चाह रहा हूँ, उस खूबसूरत तस्वीर देश की होनी चाहिए।
हाँ।
आज हमारे देश की खूबसूरत तस्वीर ये देखने को मिलती है कि एक किलोमीटर का दायरा पार नहीं होता, आपको बीस भिखारी रोडों पे नजर आ जाएंगे, लाल बत्ती पे छोटे छोटे बच्चे आपको नजर आ जाएंगे, उनकी माएँ गोद में बच्चे लेके नजर आ जाएंगी, पैसा दे दो बच्चे को दूध पिलाना है। ये तस्वीर हिंदुस्तान की अपने आप में हिंदुस्तान को बदनाम करती है। क्या इस तस्वीर को मोदी सरकार बदल पाई? आज हमारे देश के अंदर जो हालात थे वो बद से बदतर हो चुके हैं, खाने को रोटी नहीं है। इनके लोग बोलते हैं हमने पाँच किलो राशन दे दिया, अरे एहसान कर दिया, तुम लोगों को रोजगार दो, तुम्हारी तब मानी जाएगी अहमियत कि तुमने एक सरकार लेके आए और तुमने हिंदुस्तान के अस्सी करोड़ लोगों को रोजगार दिया। अरे तुमने तो अस्सी करोड़ लोगों के हाथ में कटोरा पकड़ा दिया कि राशन की लाइन में लग जाओ, पाँच किलो गेहूं लो और हमारे गुणगान को। तुम हिंदुस्तान की जनता को भिखारी बनाने पर तुल चुके हो। जिस आदमी को आप इतना भूखा रख दोगे कि उसको रोटी के सपने आएंगे तो वो देश के विकास पे सवाल क्या करेगा?
तो फ्री का खाना दे रहे हैं ना अस्सी करोड़ को।
मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, फ्री का खाना मत दो। हिंदुस्तान के लोग रोजगार मानते हैं। मनरेगा लेकर गई कांग्रेस, उस कांग्रेस की मनरेगा को यही मोदी सरकार थी जो कहती थी ये मनरेगा का मजाक उड़ाते रहे कि इससे क्या होगा। और आज उसी लॉकडाउन के अंदर आप समझो कोरोना काल के अंदर उसी मनरेगा से गांव-गांव के अंदर लोगों को रोटी परोसी गई। तो आज आज हमारे हिंदुस्तान की जो संस्कृति है, जो हमारी एक नीतियां हैं, वो कांग्रेस ही चला सकती है। मोदी सरकार के बस की चलाना कुछ नहीं है। ये मंदिर के घंटे बजा बजा के लोगों को भड़का सकते हैं, धर्म के नाम पर दंगे भड़का सकते हैं। इनका विकास से कोई नाता नहीं है, इनका धर्म से भी नाता नहीं है। ये धर्म इनको एक हथियार मिल चुका है, जिस हथियार का सहारा लेकर के ये हिंदुओं को भड़काते हैं, उनकी आस्था से खेलते हैं। क्योंकि आज हमारे देश में लोगों में आस्था का इस प्रकार, मेरी बात को समझना, प्यार है, द्वेष है, मतलब आस्था को लेकर के कि आस्था के लिए लोग गर्दन कटाने को तैयार हैं, आस्था के लिए लोग मरने को तैयार हैं। यही कमजोर नस हिंदुस्तान के लोगों की पकड़ रखी है। धर्म को बीच में आड़े ला करके, आप समझो इस बात को, एक मजबूर बाप कब होता है? जब उसकी औलाद को तुम टॉर्चर करो तो वो बाप मजबूर हो जाएगा। एक माँ से आप कुछ भी करवा लो उसके बच्चे को टारगेट करके, एक बाप से आप नाक रगड़वा लो उसके बच्चे को टारगेट करके, क्योंकि वो कमजोर नस है माँ बाप की, वो बच्चा कमजोर नस है। इसी प्रकार आज हिंदुस्तान के लोगों की कमजोर नस जो है वो धर्म है। उस धर्म को टारगेट करके हिंदुस्तान के लोगों से कुछ भी करवा सकते हैं। ये हमारे देश की सूरत बन चुकी है।
तो अभी जो राहुल गांधी पर जो कार्रवाई हुई है, आप सीधा सीधा मोदी सरकार को टारगेट करते हैं। अब कोर्ट ने कार्रवाई की है, कोर्ट की प्रोसेसिंग में ही आप लोग की वापसी हो सकती है।
क्योंकि अडानी का मुद्दा गंभीर हो चुका था। आज जो कोर्ट में फैसला बंद हो चुका था वो फैसला रीओपन हो जाता है। और जब अडानी का मुद्दा हाईलाइट करते हैं राहुल गांधी जी, आज जेपीसी की मांग करते हैं, इस पे गठन होना चाहिए। अडानी से पूछते हैं कि बीस हजार करोड़ रुपए तेरी कंपनी में किसका है, मोदी सरकार जवाब दो। तो जब इन सारे जवालों, सवालों के जवाब मोदी सरकार के पास नहीं होते, जब उनको अपने भंवर में वो फंसते दिखते हैं, तो पहला षड्यंत्र वो ये रचते हैं कि भैया म्यूट कर दो संसद को, इनके माइक को बंद कर दो। राहुल जी लेटर लिखते हैं, कोई जवाब नहीं आता, लोकसभा स्पीकर चुप रह जाता है, चुप्पी साध लेते हैं ओम बिरला। तो आप समझो इस बात को कि इनकी चुप्पी के बाद भी राहुल जी सड़कों पर उतर के कहते हैं जेपीसी लेकर के आओ, गठन करो।
अडानी कंपनी में किसका पैसा, इसका जवाब दो। तो अडानी को बचाने के लिए ये केस रीओपन होता है। चार साल पहले केस हुआ था, उसके एक साल बाद बंद हो गया, ढाई साल से केस बंद पड़ा था, किसी को कोई सपना नहीं आया। पर अचानक से जब राहुल जी ने सात फरवरी को संसद भवन के अंदर हंगामा किया और मोदी सरकार से सवालों के जवाब मांगे, तो उस सवालों के जवाब में सोलह फरवरी को हाई कोर्ट में पिटीशन डाली जाती है कि राहुल गांधी जी का केस रीओपन किया जाए। सोचो, जुम्मा जुम्मा सोलह तारीख को, सोलह फरवरी को केस रीओपन होता है, सत्ताईस तारीख को नया जज आता है और वो नया जज मात्र बीस दिन के अंदर अपना फैसला देता है। षड्यंत्र नहीं तो क्या है?
तो आपकी लीगल टीम की क्या कमजोरी है, कैसे क्या है?
ये लीगल टीम, ये लीगल टीम की कमजोरी नहीं है। हम कह रहे हैं कि तुम खेलो, तुम कितना खेलोगे देश के संविधान से, तुम कितनी तानाशाही करोगे, तुम किस तरह से कानून को तोड़ोगे मरोड़ोगे, किस प्रकार से राहुल जी को षड्यंत्र का हिस्सा बनाओगे। एक तरफ तुम कहते हो कि राहुल गांधी जी पप्पू हैं, एक तरफ तुम कहते हो कि राहुल गांधी जी को बोलने की कला नहीं है, एक तरफ तुम कहते हो कि राहुल गांधी जी को कॉमिकल वे में लिया जाना चाहिए, वो तो एक कॉमिक नेता है, और दूसरी तरफ उसी राहुल गांधी जी के वक्तंगे तुम्हें अंदर तक चीर देते हैं क्योंकि वो सच की आवाज़ होती है। सच्चाई ये है कि हमारे देश में वो लोग पप्पू हैं एक्चुअल मायने में जो राहुल गांधी को अब तक पप्पू समझते आ रहे हैं। एक इंसान की छवि तुम खराब कर रहे हो पर उसके सवालों के जवाब नहीं है, ना किसी भक्त के पास है, ना मोदी सरकार के पास है। क्यों नहीं जेपीसी की मांग होती, क्यों नहीं गठन किया जाता उस चीज का, क्यों नहीं अडानी को आज कोर्ट कचहरियों में उसके लिए ईडी का इस्तेमाल किया जाता है। ये सारे सवालों के जवाब अपने आप के अंदर बहुत संवेदनशील हैं। आज हमारे देश को अगर कोई सच्चा नेता मिला है तो वो राहुल गांधी मिला है, जो एक दूरदर्शी था, जिसके बाद एक विजन है। आप समझो, वो विजनरी नेता है एक। आठ दिन बाद आपको मोदी सरकार के लोग खुद राहुल गांधी जी की सदस्यता बहाल करते नजर आएंगे और हाथ जोड़ के लिखेंगे कि हमसे माफी हो गई, आप संसद में आओ। और 2024 के अंदर आप देख लेना, अभी कर्नाटक में भी कांग्रेस की सरकार बनने का आपको न्योता दिख रहा होगा, पूरा प्रचंड बहुमत से कांग्रेस की सरकार बनेगी। तो जो राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के, हाँ अनुमान, वो वो अनुमान ही सत्य प्रतीक होंगे।
रुझान अनुमान है वो,
जो राहुल जी ने बोला था कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूँ, वो नफरत के बाजार में जो मोहब्बत की दुकान है वो कर्नाटक में पहली खुलेगी और 2024 में पूरे हिंदुस्तान में उसकी फ्रेंचाइजी बांची जाएगी, पूरे हिंदुस्तान में फ्रेंचाइजी होगी नफरत की दुकान की। और मैं आपको बता दूं, 2024 इलेक्शन के अंदर कांग्रेस का पंजा इतनी जोर की दबेगा कि जो इनका फूल है ना फूल, वो ऐसे उल्टा मुरझाया नजर आएगा। और जो भाजपा के नेता ये सोच रहे हैं कि हमारी सरकार बनेगी, वो पंजा जब दबेगा ईवीएम के ऊपर तो वो इतनी जोर की इनको महसूस होगा कि ऐसा लगेगा कि एक बंदे ने पंजा नहीं दबाया, हमारे मुंह पे चपेट रसीद की है। ये भाजपा वालों का हाल होने वाला है।
कैसे कह सकते हैं ये बात? वो तो कह रहे हैं कि हम तो अभी पिछले से भी ऊपर साढ़े तीन सौ प्लस लेकर आने वाले।
ये वहम है इनका, ये वहम ही तो टूटेगा। ये एक लोगों को एक माहौल मिथ पैदा करते हैं लोगों को उकसाने के लिए। अब ये 2024 के अंदर राम मंदिर का उद्घाटन कर देंगे, ये उसको हाईलाइट करेंगे। पर आज भारत के लोगों को सोचना है, क्या राम मंदिर के द्वारा तुम्हारी अर्थव्यवस्था मजबूत होती है? हाँ, अगर तुम कटोरा लेके मंदिर के बाहर बैठोगे तो तुम्हारे घर की अर्थव्यवस्था जरूर मजबूत हो जाएगी, पर देश की नहीं होगी। तो आज सोचने की बात है, हमारा देश तभी मजबूत होगा जब देश में भाईचारा बढ़ेगा, देश में बिजनेस बढ़ेंगे। पर आज हमारे देश के बिजनेस एमएनसी जो हैं, मल्टीनेशनल कंपनियां जो मनमोहन जी के टाइम में गुड़गांव और नोएडा में सेट हुई थी, आज उन कंपनियों का इतना बुरा हाल हो चुका है कि आए दिन कंपनी अपना बोरा बिस्तर समेट के अपनी कंट्री वापस जा रही हैं। तो आप समझो कि जो एमएनसी हिंदुस्तान में आई थी, तुम उनका रख रखाव नहीं कर पा रहे, तुम उनको मेंटेन नहीं रख पा रहे, तुम उनको सेटिस्फाइड नहीं कर पा रहे, अपनी हर नीति से तुम उनके बिजनेस को खत्म कर रहे हो। हिंदुस्तान में वो बिजनेस करने आए थे, भारत के लोगों को रोजगार देने आए थे।
आज मनमोहन सिंह के टाइम में एक बारहवीं पास करा बच्चा सोचता था कि मैं स्कूल खत्म होते ही एक गाड़ी मुझे लेने आएगी, मेरी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए। आप सोचो उससे कितने लोगों को काम मिला, इंग्लिश जो टीचर होते थे उनको काम मिला। आज एमएनसी लोगों को सस्ते में वर्कर मिले और हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था मजबूत हुई। आज वो सारी एमएनसी यहाँ से छोड़ छोड़ के भाग रही हैं। उसका अगर कोई ठीकरा किसी के सर पर फूटेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ मोदी सरकार के ऊपर फूटेगा, क्योंकि आज मोदी ने अडानी और अंबानी को बड़ा बनाने के चक्कर में हिंदुस्तान की छोटी छोटी जो संस्थाएं हैं, ऑर्गेनाइजेशन है, काम धंधे हैं, उनको तबाह कर दिया है।
चलिए।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.